कि प्रदेश भर में विधान सभा का शीत कालिन सत्र शुरू होने वाला है और इस बार ये पांच दिन का होगा जिसको लेकर कॉंग्रेस ने आपत्ती जताई है आपको बता दें कि कॉंग्रेस के प्रमुग सचे तक हैं डॉक्टर गोविन सिंग उन्होंने आपत्ती जताई है और वो चाते हैं उन्होंने आग्रह किया है कि दस दिन का विधान सभा सत्र होना चाहिए तो गोविन सिंग ने बकायदा राजेपाल मंगूबाई पटेल को एक खत लिखा है और कहा है कि विधान सभा की एक साल में कम से कम 75 बैठकी होनी चाहिए तो पाच दिन के होने वाले विधान सभा सत्र पर कॉंग्रिस ने आपत्ती जताई है और इसको लेकर कॉंग्रिस ने कहा है कि कम से कम 10 दिन का विधान सभा सत्र किया जाए और ये आग्रह किया है गोविन सिंग ने राजेपाल मंगूबाई पटेल को खत लिख कर तो यह जानकारी बेदिखास है यह कहना है गोबिन सिंग का कि विधान सभा की एक साल में कम सकम 75 बैठके होनी चाहिए और इसी को लेकर राजेपाल मंगुबाई पटेल को एका पत्र लिखा गया है और अग्रह किया गया है कि पाच दिन के बजाए दस दिन का विधान सभा सत्र चलाया जाए और इस सब पूरी खबर पर प्रदेश के ग्रीमांत्री डॉक्टर नरोत्म इश्णा ने क्या कुछ का है आईए वो सुनते हैं अग्रह करती है और अजीव कांग्रेस है चर्चा सड़क पर करती है सदन में हंगामा करती है जहां चर्चा करना चीए वहां हंगामा करते है जहां हंगामा करना चीए वहां चर्चा करते है बचित्रताओं से भरी हुई है कांग्रेस और इस पूरी खबर पर हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता जुड़ गए है हितेश वाजपई उन से हम बात करेंगे हितेश जी जिससरा से पाँच दिन की बात की जा रही है और कॉंग्रेस कह रही है कि दस दिन का विधान सबा सत्र चलना चाहिए जो मुद्दे हैं जो चर्चा हैं पाँच दिन में भी पूरी की जा सकती है ताकि क्रियानवन के लिए भी जादा वक्त मिल जाए सत्र नहीं भी चल रहा हो तो कोई उनने मुद्दे जी को कोई चिक्षी दिखी हो मुद्दे सच्य तक्य रूप में कुछ आप नहीं पाएंगे तो कॉंग्रेस विपक्स के रूप में फेल हो पाच दिन क्या दस दिन चले चलना उनको अड़ाई कोसी है वो घर से निकलेंगे वो गांडी जी की परतिमा के निचे बैठ जाएंगे गले में तक्तियां टांगेंगे फिर डोल लेकर आएंगे नारे बाजी करेंगे आप बताई इसके अलावा कोई कोई आपने आप खुद इतनी सीनियर एंकर हैं सदन में किसी चर्चा को बहुत अच्छे तरीके से कभी रखते देखा आपने तो इनको तो अभी इसी बात के घाव इनके भरे नहीं है कि इनकी सरकार जा चुकी है तो अधिकार समय ये लोग पोलिटिकल स्टेंट्स में बिता देते हैं तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि कोई तरक सम्मत इनके पास कोई आधार नहीं है किसी बात को या एक्स्टेंट करने के लिए कहने का कि किस वज़े से आप चाहते हो क्या आपको लगता है कि पांच दिन ये चर्चा नहीं हो पाएगी बताओ कौन सी चर्चा नहीं हो पाएगी पास दिन में तो बता दीजिए दस रखते तो बोलते कि साथ बीस दिन की चर्चा करो जी के के मिश्रा भी चुड़े हुएं कॉंग्रेस के नेता हमारे साथ उन से भी जान लेते हैं मिश्रा जी आप बताईए दस दिन के विधान सबा सत्र का अग्रह किया जा रहा है पांच दिन में भी तो तमाम बाते रखी जा सकती हैं जादा वक्त क्यों चाहिए देखिएगा जो विधान सबा का कांस्ट्यूक्शन है उस कांस्ट्यूक्शन के हिसाब से एक वर्ष में पिचप्तर बैठके आहुट करने का नियम है और जन्ता की गारी कमाई विधान सबा और संसब के सत्रों में करोणों अर्बों रुप्यों तक की संक्ष्ण में जाती है तो क्या आवश्चक है कि सिर्फ पांच दिन में ही चर्टाय कराई जाए क्योंकि एका सफल सरकार विपक्श वोका नहीं देना चाहती है कि विपक्श अपनी आक्रामक्ते से सरकार का वास्तुविक स्वरूप जन्ता के बीच लाए यही कारने कि सरकार का इन कोरोना का बाना बना के तीन दिन में सत्रा हूट कर देती है और तीन दिन का सत्र भी तो दिन में खत्म कर देती है मिश्रा जी साती साथ बीजेपी का ये भी कहना है कि कॉंग्रेस सदन को चलने नहीं देती अगर बात रखनी है तो रखी जाए लेकिन आप लोग सीधा विरोध पर आ जाते हैं सदन चलने नहीं देते हैं इस पर क्या कुछ कहेंगे आप लिपक्ष यदी सदन में बात नहीं करेगा तो क्या गंदेनाले में करेगा चुटे तालाब में करेगा हिते जी, आपता ही है आपक्षा कजजूंस के दोरान चंसद्ड में भारती जनता पार्टी करेगे कि यो दू दे नहीं क्या किया ये मेरी बात हो जाने जीजेगा प्लीज मेरा निवेजन डॉक्टर आप से रूप में भारती जनता पार्टी से तो दिन पहले हमने संविधान जीवस मनाया संविधान जीवस पर खूब अच्छे बाशन दिये तो संविधान के अनुवार ही किसी भी सदन में विपक्ष को अपनी बात कहने का संविधानीका जीकार है तो सरकार उसा जीकार को क्यो चीन रही तो मिलानी दिवस मानाने का होचे ती क्या है सरकार को चाहिए भई माने दिखने जैसें जी के साशंक तक 90-90 जिन साथ-साथ जिन के सत्र चरें हैं तब भी सरकार थी तब भी विपक्ष था जी मिश्रा जी अभी अब हम जो जवाब लेते हैं हितेश जी इनका सीधा यह कहना है कि बात नहीं रखी जाती है तब ही जो है हम तो विरोध चाहिए हम तो सदन में रखेंगे या पहले भी तो चलता था अब नहीं चलने दिया जा रहा है पाँच दिन ही रखा जा रहा है तो क्या कहेंगे इस प्याब हम से कहता है कि विपक्ष खतम हो गया है मिश्रा जी हितेश जी को जवाब दे ले जी जी मैं समझा मुझसे पूछ रहे हैं आप जी मैं बस इतना निवेदन करना चाहता हूँ मुझे बहुत दुख हुआ जब उन्होंने कहा कि नाले में जाके कहेंगे तो दुख साब क्या होता है अपन खुदी संसदी मर्यादाओं का पालनियदी नहीं करेंगे मिश्रा जी तो पता ही बेंज इतने अच्छे से सवाल कर रही है आप भी अच्छे से जवाब दे रहे हैं यहीं चीज़ तो कॉंग्रेस की खतब हो गई है कि हम लोग अपनी मर्यादाओं को लोग संत्री की बातों को कॉंग्रेस अपनी हार के पीछे चुपाती जारी भू मिश्रा जी आपका भी धन्यवाद मिश्रा जी आपका भी धन्यवाद बंसन लिए उसको वक्त देने के लिए खैरियत आने वाला वक्त ही बताएगा कि कौन-कौन से जो विधेयक हैं पास होने वाले हैं कौन-कौन से इसे मुद्द रहेंगे जो विधान सबा के शीत कालिन सत्र में चलेंगे जो की 20 तारिक से शुरू होकर 24 दिसम्बर तक चलेगा